डेटा स्ट्रक्चर्स के लेक्चर में आज हम लोग देखते हैं introduction to linked list. Linked list एक तरह का डेटा स्ट्रक्चर का ही टाइप है जिसमें डाटा जो है स्टोर करते हैं लीनियरी। और इसमें Linked List में हम लोग बहुत सारी चीज़ें देखेंगे, इसकी ऑपरेशंस क्या होते हैं, नोड क्या होते हैं और इसकी जो है टाइप्स क्या होते हैं। उसके बाद हम लोग इसकी जो प्रोग्राम की इम्प्लीमेंटेशन करेंगे एल्गोरिदम जानने के बाद, वो हम लोग वन बाय वन करके देखेंगे। आज के लेक्चर में हम लोग देखते हैं कि Linked List होता है क्या है, इसका डेफिनेशन क्या है और इसकी जो है टाइप्स क्या है। ठीक है, तो सबसे पहले देखें स्क्रीन पे जो डेफिनेशन मैंने लिखी है, It is a very commonly used linear data structure which consists of group of nodes in a sequence. यानी बहुत कॉमन यूज होने वाला है ये एरे के बाद आ, ये स्ट्रक्चर, जिसमें जो है बहुत सारे नोड्स के ग्रुप होते हैं और वो सीक्वेंस में होते हैं। वन नोड, दो node, two node, three node, इस तरीके से ये क्या होता है आपस में सीक्वेंस में होते हैं, हैं और हर एक नोड जो है दूसरे वाले से लिंक्ड होते हैं, इसलिए इसको हम लोग क्या कहते हैं Linked List. एक लिस्ट बन जाती है बहुत सारे नोड को जमा करने के बाद और सारे जो नोड है वो लिंक्ड होती है, इसलिए इसको Linked List कहा जाता है। ठीक है, उसके बाद देखें each node holds its own data and the address of the next node. ठीक है, हर एक नोड जो है वो अपने डेटा को होल्ड करती है और साथ ही साथ वो दूसरे वाले नेक्स्ट नोड को क्या करेगी, उसकी एड्रेस को कंटेन करेगी, ताकि आपस में जो है दोनों नोड वो लिंक्ड हो जाए। इस तरीके से कंप्लीटली हम जब इसको कंप्लीट करेंगे, एक नोड, दो नोड, तीन नोड करके, तो फिर वो एक Linked List बन जाती है। ठीक है, अब एक हम इसको ग्राफिकल वे में देखते हैं, इसको समझते हैं। हमारे पास तीन नोड का एक Linked List है। ठीक है, ये नोड वन है, नोड टू है, नोड थ्री है। इस तरीके से नोड एन तक जा सकता है, डिपेंड करेगा, क्योंकि ये जो Linked List होता है ये डायनेमिक मेमोरी एलोकेट करता है। एरे में जो लिमिटेशंस थी या जो एरे में ड्रॉबैक था कि वो डायनेमिक मेमोरी को एलोकेट नहीं करती, जो हमने साइज दिया एरे में वही होता था, लेकिन Linked List में ये ड्रॉबैक खत्म हो गई और ये एक फ्लेक्सिबल मेमोरी एलोकेट करता है जिसको हम डायनामिक करते हैं, जितना चाहे उसको ऐड कर सकते हैं। अब देखें यहाँ पे हमारे पास नोड तीन है, one node, two node, three node. देखें अब हर नोड जो है ये अपनी डेटा कंटेन करती है और ये वाला पार्ट जो है लिंक पार्ट के लिए यानी नेक्स्ट पार्ट के लिए ये क्या करेगी, नेक्स्ट नोड की जो है एड्रेस को कंटेन करेगी। तो पहला नोड है, अगर वो नेक्स्ट नोड के एड्रेस को कंटेन करेगी तो ये क्या होगा आपस में, ये क्या होगा आपस में लिंक्ड हो गए। ठीक है ना, ये आपस में लिंक्ड हो गए, ठीक है। उसके बाद ये वाला नोड टू है, नोड थ्री के एड्रेस को भी ये कंटेन करती है, होल्ड करती है। इसके बाद क्या हुआ, ये दोनों आपस में लिंक्ड हो गए। तो इस तरीके से हम इसको कह सकते हैं ये एक कंप्लीटली Linked List है। अब ये सिंगल है, डबल है, ये तो हम करेंगे डिस्कस, हालाँकि ये सिंगल ही है। अब जो लास्ट में है उसके बाद कोई नोड नहीं, यानी हमारे पास जो Linked List में तीन ही नोड है, तो लास्ट वाला जो है वो किसी भी नोड का एड्रेस को कंटेन नहीं करेगी। That means उसके नेक्स्ट पार्ट में क्या होगा, नल होगा। तो इस तरीके से ये नल कंटेन करेगी, that means इसका आगे में कोई नोड नहीं है, ये हम इसको पहचान सकते हैं ऐसे करके। तो ये ग्राफिकल वे था जिसके हम, जिसके थ्रू हम समझ सकते हैं Linked List क्या होता है। उसमें कॉम्बिनेशन बहुत सारे ग्रुप्स ऑफ नोड्स होते हैं और सारे नोड जो है अपने अपने डेटा को कंटेन करते हैं और हर एक नोड के नेक्स्ट पार्ट जो है नेक्स्ट वाले नोड के एड्रेस को कंटेन करता है, ठीक है। Linked List की एडवांटेजेस के ऊपर अगर बात करते हैं तो इसमें क्या होता है, dynamic in nature which allocates the memory when required. जैसे जैसे जरूरत पड़ेगी वैसे ही मेमोरी को डायनामिकली एलोकेट कर सकता है, इसमें कोई लिमिटेशन नहीं है, ठीक है। उसके बाद क्या है, stacks and queue can be easily executed. That means कि Linked List को स्टैक और क्यू दोनों को हम Linked List के द्वारा रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक। उसके बाद है कि it, it reduces the access time, access time को रिड्यूस करता है। एंड द फाइनली जो है insertion and deletion operations can be easily implemented. तो इस तरीके से ये एडवांटेजेस, इसके अलावा और भी इसकी बहुत सारे एडवांटेजेस है। और जब कंपैरिजन आएगा एरे Linked List में तो आप दोनों को कंपेयर करेंगे, इसकी क्या एडवांटेजेस है और एरे की क्या एडवांटेजेस है, ड्रॉबैक है, वो दोनों को दिखाएँगे हम कभी नेक्स्ट लेक्चर में, इसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे, ठीक है। चलिए इसकी कुछ ऑपरेशंस के बारे में जानते हैं, Linked List में क्या-क्या ऑपरेशंस हो सकते हैं। अगर ऑपरेशंस की बात करेंगे तो हम Linked List में इंसर्ट कर सकते हैं, that means node को इंसर्ट कर सकते हैं। मान लीजिए नोड में कोई डाटा कंटेन कर रहा है, उसको हम इंसर्ट कर सकते हैं, कहीं भी कहीं भी इंसर्ट कर सकते हैं, स्टार्टिंग में, एंड में और मिडिल में कहीं भी इंसर्ट कर सकते हैं। नोड की जरूरत नहीं है तो उसको हम डिलीट कर देते हैं, उसकी जरूरत नहीं है। डिस्प्ले कर सकते हैं, सारे लिस्ट को हम डिस्प्ले कर सकते हैं। और उस सारे लिस्ट में नोड में अगर किसी पार्टिकुलर किसी नोड को हमको सर्च करना है तो उसको हम सर्च कर सकते हैं और फिर उसको डिलीट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हम डिलीट भी कर सकते हैं, इंसर्ट भी कर सकते हैं, डिस्प्ले भी कर सकते हैं। अब हम कितने टाइप्स का Linked List को क्रिएट कर सकते हैं और जानते हैं। तो इसमें सबसे पहला जो होता है सिंगली Linked List, जो मैंने अभी आपको एग्जांपल में दिखाया था ग्राफिकल जो उसकी रिप्रेजेंटेशन थी वो, वो, वो जो थी वो सिंगली Linked List थी। तो इस तरीके से फर्स्ट सिंगल या सिंगली हो गई, उसके बाद डबली होती है, उसके बाद सर्कुलर होती है। तो डबल में क्या होगा, दोनों तरफ होल्ड करेगा, सर्कुलर में लास्ट वाला नोड पहले वाला नोड को कंटेन करेगा। इस तरीके से हम लोग इसको वन बाय वन करके नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे और इसकी इंप्लीमेंटेशन हम लोग इंसर्शन और डिलीशन में भी करके देखेंगे, ठीक है। तो ये Introduction to Linked List थी। ये डेटा स्ट्रक्चर का भी एक टाइप है जिसमें लीनियर वे में डेटा स्टोर किया जाता है और स्टैक और क्यू को भी इसके द्वारा रिप्रेजेंट किया जाता है। Okay, thank you very much.